हेलो स्टूडेंट्स, आपने अपने आसपास ऐसी मूर्तियाँ देखी हैं, क्या आपको पता है यह किससे बनती हैं? यह मूर्तियाँ पीओपी यानी कि Plaster of Paris से बनती हैं। अब यह पीओपी क्या है? तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम पीओपी की बात करेंगे। Plaster of Paris, इसका रासायनिक नाम calcium sulphate hemihydrate है और इसका रासायनिक सूत्र CaSO4.half H2O है। इसे पीओपी के नाम से जाना जाता है। अब प्रश्न ये है कि calcium sulphate hemihydrate का नाम Plaster of Paris क्यों है? इसका पेरिस नाम इसलिए है क्योंकि यह सबसे पहले Gypsum को गर्म करके बनाया गया था और यह Gypsum मुख्य रूप से पेरिस में पाया गया था। Plaster of Paris को कैसे बनाया जाता है? इसे Gypsum से बनाया जाता है। जब Gypsum को 100 डिग्री सेल्सियस यानी कि 373 केल्विन तापमान पर गर्म किया जाता है तो यह अपने जल क्रिस्टलीकरण मीन्स वाटर ऑफ crystallisation के थ्री फोर्थ पार्ट को लूज कर देता है और उसी से ये Plaster of Paris बनाता है। इसको हम अभिक्रिया के रूप में इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पर CaSO4.2H2O Gypsum है और CaSO4.half H2O Plaster of Paris है। दोनों फार्मूलाज में जो वाटर ऑफ crystallisation के मॉलिक्यूल्स हैं उनमें डिफरेंसेस हैं। Gypsum में ये दो वाटर ऑफ crystallisation molecules हैं, जबकि Plaster of Paris में ये हाफ वाटर मॉलिक्यूल है। इसके अलावा Gypsum एक लवण है और इसका यूज़ सीमेंट और Plaster of Paris बनाने में किया जाता है, जबकि Plaster of Paris एक सफ़ेद पाउडर है जो जल में मिलाने पर दोबारा से कठोर ठोस पदार्थ Gypsum बना देता है। Plaster of Paris जब वाटर ऑफ crystallisation के थ्री बाई टू मॉलिक्यूल्स के साथ रिएक्ट करता है तो यह Gypsum बना देता है। स्टूडेंट्स, Plaster of Paris के हमारे दैनिक जीवन में बहुत से यूज़ हैं, जैसे खिलौने बनाने, सजावटी सामग्री, सस्ते गहने और मूर्तियां बनाने में Plaster of Paris का यूज़ होता है। इसी तरह जब हमें कभी बोन फ्रैक्चर्स होता है तो डॉक्टर्स उस फ्रैक्चर्ड बोन को ठीक करने के लिए भी Plaster of Paris का यूज़ करते हैं, जिससे कि वो फ्रैक्चर्ड बोन जो है वो ठीक हो जाती है। Plaster of Paris का यूज़ पेंटिंग करने के लिए भी किया जाता है। पेंटिंग से पहले जो पेंटिंग की सतह होती है उसको चिकना बनाने में इसका यूज़ होता है। इसके अलावा Plaster of Paris का उपयोग दीवारों पर डिज़ाइन बनाने के लिए भी किया जाता है। वीडियो को लाइक और शेयर करें और SCIMANTRA को सब्सक्राइब करें। Thank you.